फरहाद की निगाहें शीरी की हंसलियाँ हैं। फरहाद की निगाहें शीरी की हंसलियाँ हैं। मजनू की सर्द आहें लैला की उंगलियाँ हैं। टेढ़ी है सो तो चूड़ी वो हीर की हरी है। सीधी है सो वो यारों रांझा की बांसुरी है। आँखों में सुख कलेजे ठंडक हरी भरी है। ककड़ी ना कहिए इसको, ककड़ी नहीं ये परी है। गर्मी के मौसम में ककड़ी खाने का लुत्फ़ तो हम सभी ने उठाया होगा, लेकिन क्या ऐसी तारीफ़ कभी सुनी है? क्योंकि क्या खूब नरमो नाजुक आगरा की ककड़ी, न तो इसकी तारीफ़ मामूली है और ना ही किसी आम आदमी ने की है। और अगर ककड़ी ही आधार हो जाए एक नाटक को बनाने का तो? हेलो दोस्तों, Antara The Bookshelf में मैं अर्चना। आगरा बाज़ार, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि इसमें बाज़ार का दृश्य जुड़ा होगा और वाकई इसमें मदारी, उत्सव, रंग, त्योहार, सब्जी वाले, फल वाले, जन सामान्य के सभी लोग शामिल हैं जिनसे ये नाटक बना है और इसे लिखा है हबीब तनवीर ने। हबीब तनवीर जो कि एक गीतकार, नाटककार, पटकथा लेखक और अभिनेता थे, उनका पूरा नाम हबीब अहमद खान था। संगीत नाटक अकादमी, पद्मश्री, पद्म विभूषण जैसे कई सम्मानों से पुरस्कृत थे और हिंदुस्तानी रंगमंच की दुनिया में उन्हें शलाका पुरुष कहा जाता है, यानी कि शानदार। 20वीं सदी के मध्य में हबीब का अवतरण हुआ। तब तक भारतेंदु जी और टैगोर जी ने नाटकों में प्रयोग की परंपरा शुरू कर दी थी, जिसे हबीब ने आगे बढ़ाया। हमेशा ज़मीनी पृष्ठभूमि से जुड़े हबीब ने अपने नाटकों में गांव की प्राचीन परंपरा को, उनके बहुआयामी पक्षों को संभाल कर रखा। उनका मानना था कि हमें अपनी जड़ों के गहरे तक जाना होगा और अपनी रंगमंच की शैली को एक विशेष तरीके से, निजी तरीके से विकसित करना होगा ताकि समस्याओं के प्रतिबिंब को देखा जा सके। और इसी सोच से उन्होंने लोक संस्कृति को मेन स्ट्रीम में लाकर खड़ा कर दिया। उसी तरह से नज़्मों के पितामह नज़ीर अकबराबादी, जो 18वीं सदी के बिल्कुल एक अलग उर्दू शायर थे, उन्होंने उस समकालीन माहौल की शायरी और शायराना अंदाज को कुल नामंजूर कर दिया और अपनी खुद की एक शैली बनाई। बस नज़ीर का यही नज़रिया हबीब के लिए भी थिएटर का नज़रिया बन गया और बिना किसी कहानी के शायरियों पर आधारित उन्होंने आगरा बाज़ार बनाया।
एक ऐसा अंचल, एक ऐसा कथानक जो कि सांस्कृतिक, राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक सभी पहलुओं को अपने आप में समेटे हुए था। भारतीय रंगमंच की मशहूर हस्ती हबीब तनवीर के निर्देशन में उन्नीस सौ चौवन में आगरा बाज़ार पहली बार मंचित किया गया, जब इन्होंने जामिया मिलिया के छात्रों, शिक्षकों और ओखला गांव के स्थानीय लोगों के साथ मिलकर ये एक रूपक तैयार किया था नज़ीर की कविताओं पर। लेकिन धीरे-धीरे ये इतना लोकप्रिय हो गया कि इसने एक नाटक की शक्ल ले ली। शुरू-शुरू में आलोचकों ने इसका बहुत विरोध किया कि एक कथा विहीन नाटक कैसे हो सकता है, लेकिन इसके अनूठेपन ने इसको लोगों की पसंद बना दिया। इसकी सबसे बड़ी खासियत और रोचकता ये थी कि इसके कलाकार जगह बदलने के साथ ही बदल जाते थे। पात्र वही रहते थे, लेकिन स्थानीय लोगों में से ही असली लोग चुने जाते थे। फ़कीर के लिए असली फ़कीर, दर्जी के लिए असली दर्जी, और ये अनूठापन नाटक को और जीवंत बना देता था। और कहानी का आधार बस वही ककड़ी, जिसका जिक्र मैंने शुरुआत में किया था। एक ककड़ी वाला जिसकी ककड़ियाँ नहीं बिक रही थी और ऐसे में वो उन्हें गा गा कर बेचना चाहता था और नज़ीर की नज़मों का सहारा लेता है और उसकी ककड़ियाँ खूब बिकने लगती है। इस कहानी और इस नाटक के आधार पर लोक जनजीवन और अभिजात वर्ग के बीच का द्वंद्व दिखाया गया है। आगरा बाज़ार लिखे जाने से हिंदी रंगमंच को एक नया रूप मिला, क्योंकि न तो ये पूरी तरह से प्राचीन नाट्य परंपरा से जुड़ा था और ना ही पाश्चात्य से। इसका अपना एक अलग स्वरूप था और वाकई उस समय के पूरे समूचे माहौल को बिना किसी विकृति के, बिना किसी तरह से ज़्यादा संशोधित किए हुए उसके ओरिजिनल रूप में लिखना हबीब के लिए एक बड़ी चुनौती रही होगी, जिसे उन्होंने स्वीकार भी किया है कि दिल्ली की उर्दू को उन्होंने बड़ी मेहनत से हासिल करके लिखा था। दो अंकों में बटे इस नाटक में बहुत सारे पात्र हैं, लेकिन केंद्रीय भूमिका में कोई नहीं, ना कोई नायक है ना कोई नायिका। बस स्थानीय संस्कृति का चित्रण है जो कि सामाजिक परिवेश से जुड़ा हुआ है। व्यापारियों का दर्द, प्रशासन की भ्रष्ट व्यवस्था, साहित्यकारों का वो विशिष्ट वर्ग जो कि निम्न लोगों से घुलने मिलने में हिचकता है, जबकि नज़ीर ऐसे जनकवि हैं जो सबके बीच में रचे बसे हैं। लगभग हर वो बात जो जन सामान्य से जुड़ जाए। और नाटक का अंत भी नज़ीर की एक नज़्म आदमी नामा से लिया गया है, इंसान की समानता को दिखाने के लिए। दुनिया में बादशाह है तो वो भी है आदमी, मुफलिसो गदा है तो वो भी है आदमी, चांद का टुकड़ा है तो वो भी है आदमी, बदनुमा दाग है तो वो भी है आदमी।
मुफलिस कहो, फ़कीर कहो, आगरे का है। शायर कहो, नज़ीर कहो, आगरे का है। अपनी इस नज़्म से नज़ीर ने आगरे के बाशिंदों को दुनिया भर में मशहूर कर दिया। और वाकई साधारण से साधारण चीज़ को अनूठा बना देने की उनकी कला, त्योहारों को अपनी रचनाओं में जगह देने का जो उनका एक अलग स्टाइल था, वो कहीं नहीं मिलता। हबीब के तीनों प्रसिद्ध नाटकों में आगरा बाज़ार, मिट्टी की गाड़ी, चरणदास चोर में चरणदास चोर पहला भारतीय ऐसा नाटक था जिसे 1982 में एडिनबर्ग ड्रामा फेस्टिवल में पुरस्कृत किया गया था। लेकिन जो पहचान उन्हें आगरा बाज़ार से मिली, वो बात ही अलग थी। वैसे तो आगरा बाज़ार पाठ्यक्रम से भी जुड़ा हुआ है, लेकिन जब नाटकों के उदाहरण की बात आती है तो अपनी शैली में ये सबसे अलग होता है। 1980 के दशक में दूरदर्शन ने भी इसे टेलीविज़न पर साकार किया था। उर्दू के नामवर शायर नज़ीर अकबराबादी के जीवन पर आधारित और उनकी नज़मों पर बुना गया नाटक आगरा बाज़ार, इसकी भाषा शिल्प, नाट्य शिल्प, कथा शैली, पात्र चित्रण, इन सब पे बहुत कुछ कहा जा सकता है। कुछ पॉइंट्स तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, लेकिन फिर भी अगर किसी स्टूडेंट को कोई भी हेल्प चाहिए तो वो मुझे पर्सनल मैसेज कर सकता है, मैं उसकी मदद करने की कोशिश करूँगी। जिनका भी रंगमंच से जुड़ाव है और जो नाटकों को पसंद करते हैं, वो आगरा बाज़ार में एक अलग तरह का फ्लेवर पाते हैं। इसे पढ़िएगा ज़रूर और हो सके तो अपनी पसंद के नाटकों की लिस्ट भी मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। लॉकडाउन शुरू हो गए हैं और कोरोना बढ़ता जा रहा है, ऐसे में अपना बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों। जो भी प्रिकॉशंस कर सकते हैं उन्हें मानिए, उन्हें अपनाइए। आप सबकी सुरक्षा पूरे देश की सुरक्षा है। और हाँ, अगर थोड़ा सा टाइम हो तो प्लीज़ मेरे थोड़े सब्सक्राइबर, थोड़े लाइक, थोड़े शेयर भी बढ़ा दीजिएगा, कम हो रहे हैं। जल्दी फिर मिलते हैं दोस्तों। Good bye.